नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने गुरुवार 23 फरवरी यानी आज विधानसभा में वित्त वर्ष 2023-24 का बजट पेश किया है। क्या-क्या है इस बजट में, आइए जानते हैं। कौन सी सौगात मुख्यमंत्री ने दी है वो देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सामाजिक सुरक्षा पेंशन की। जी हाँ, सामाजिक सुरक्षा पेंशन को मौजूदा 2500 रुपए प्रति माह से बढ़ाकर 2750 रुपए प्रति माह करने और महिला उद्यमियों को वित्तीय मदद देने के प्रस्ताव दिए गए हैं। साथ ही बजट में कोई नया कर नहीं लगाया गया है। मुख्यमंत्री खट्टर ने वित्त मंत्रालय का भी प्रभार है। उन्होंने आगामी वित्त वर्ष के लिए एक लाख तिरासी हजार नौ सौ पचास करोड़ रुपए का बजट पेश किया, जो संशोधित अनुमान एक लाख चौसठ हजार आठ सौ आठ करोड़ रुपए से ग्यारह पॉइंट छह फीसदी अधिक है। वहीं इस बजट में सबसे ज्यादा ध्यान दिया गया है गौ रक्षा सेवा की ओर। जी हाँ, मुख्यमंत्री ने बजट में Haryana गौ रक्षा सेवा आयोग के लिए कोष को मौजूद 40 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 400 करोड़ रुपए करने का भी प्रस्ताव रखा है। सरकार ने 2023-24 में समूह ग और घ में कम से कम पैंसठ हजार नियमित पदों पर नियुक्ति किए जाने की भी घोषणा की है। राज्य सरकार ने परिवार पहचान पत्र के अनुसार एक पॉइंट अस्सी लाख रुपए से तीन लाख रुपए वार्षिक आय वाले सभी परिवारों को स्वास्थ्य बीमा चिरायु आयुष्मान भारत योजना देने का भी प्रस्ताव दिया। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री खट्टर ने कहा कि इसके तहत एक परिवार को सूचीबद्ध अस्पताल में पांच लाख रुपए तक का इलाज कराने की सुविधा मिलेगी। इसके लिए प्रतिवर्ष पंद्रह सौ रुपए का योगदान देना होगा। अपने दूसरे कार्यकाल का चौथा बजट पेश करते हुए मुख्यमंत्री ने विधानसभा में कहा कि बजट में नया कर लगाने का कोई प्रस्ताव नहीं है। मुख्यमंत्री खट्टर ने बजट में बैंकों और वित्तीय संस्थानों की मदद से उद्यम पूंजी कोष स्थापित करने का भी प्रस्ताव रखा है। इस कोष से महिला उद्यमियों या एक पॉइंट अस्सी लाख रुपए तक की वार्षिक आय वाले या अनुसूचित जाति अथवा पिछड़े वर्ग के स्टार्टअप उद्यमियों को वित्तीय मदद उपलब्ध कराई जाने की भी बात कही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस कोष से युवाओं को उन परियोजनाओं में उद्यमी बनाने में मदद की जाएगी जिसकी लागत पांच करोड़ रुपए तक की हो। इस कोष में 200 करोड़ रुपए का प्रबंधन किया गया है।
इसके साथ ही सामाजिक सुरक्षा पेंशन पर खट्टर ने कहा कि फिलहाल इसके अंतर्गत लगभग 19.71 बुजुर्गों सम्मान भत्ता, विधवा पेंशन और दिव्यांग पेंशन लाभार्थियों को 2500 रुपए प्रति माह की मदद दी जाएगी। अब इस राशि को 1 अप्रैल 2023 से बढ़ाकर 2750 रुपए प्रति माह तो कर दिया गया अभी से, और सरकारी औद्योगिक परीक्षण संस्थान में प्रवेश लेने वाले और 3 लाख रुपए तक वार्षिक आय वाली लड़कियों को 2500 रुपए, 2500 रुपए प्रति माह की वित्तीय मदद दी जाएगी। इसके साथ ही सतलज यमुना लिंक कैनाल के मुद्दे पर भी मुख्यमंत्री खट्टर ने कुछ बातें कही। जी हाँ, उन्होंने कहा कि सरकार रवि व्यास नदी प्रणाली से अपने हिस्से का पानी लेने के लिए एसवाईएल नहर परियोजना के निर्माण के लिए प्रतिबद्ध है। इसके लिए विशेष रूप से 101 करोड़ रुपए का परिव्यय कर प्रस्ताव किया जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर अतिरिक्त मांग आती है तो सरकार विधानसभा में इसका प्रस्ताव लाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि Haryana में पराली जलाए जाने के मामले में 48% की कमी आई और इसकी राष्ट्रीय स्तर पर सराहना भी हो रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि किसानों से पराली की खरीद के लिए प्रोत्साहन के रूप में 1000 रुपए प्रति टन की दर निर्धारित की गई है। निर्धारित सेवा क्षेत्रों में खरीदे गए धान के पुहाल के लिए प्रबंधन से संबंधित सभी खर्चों को पूरा करने के लिए 1500 रुपए प्रति टन की दर अधिसूचित की जाएगी। ये सौगात Haryana को दी गई है। इसमें से आपको क्या पसंद आया? आपको गौ सेवा का जो सेक्टर उन्होंने बताया कि 40 से 400 तक का कर दिया महिलाओं के लिए, किसानों के लिए, इसमें आपको क्या लगा कि Haryana की जो सौगात इस वक्त दी गई है खट्टर द्वारा, इसमें आ, क्या कुछ नया हो सकता था और जो दिया गया है वो काफी है? इस पर आपकी जो भी राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ऐसी तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।